Welcome back. देखिए आज हम लोग एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखेंगे। यहाँ पे क्वेश्चन है the smallest odd order for non abelian group is. तो आपसे ये पूछ रहा है कि आप वो सबसे छोटा नॉन अबेलियन ग्रुप बताओ जिसका ऑर्डर क्या होगा, ऑड होना चाहिए, ठीक है। अच्छा, अगर यहाँ पे आपको ध्यान देना है कि आपको यहाँ पे ऑड ऑर्डर के बारे में पूछा है। अगर सिंपली आपसे ये बोल दे क्वेश्चन इस तरीके से हो कि smallest order of non abelian group, मतलब सिंपली ये पूछ दिया जाए कि सबसे छोटा अबेलियन ग्रुप कौन होता है, ठीक है, उसका मतलब जो इसका ऑर्डर सबसे छोटा होगा। तो आप देखो डेफिनेटली ये कौन होता है, ये आपका D3 होता है, या तो हम लोग इसको क्या बोलते हैं, S3 बोलते हैं, ठीक है। ये डाइहेड्रल ग्रुप है, मैंने आपको पढ़ाया हुआ है, और ये क्या है, परमुटेशन ग्रुप है। दोनों का ऑर्डर क्या है, 6 है। तो 6 ऑर्डर का जो नॉन अबेलियन ग्रुप होता है वो स्मॉलेस्ट ऑर्डर का नॉन अबेलियन ग्रुप कहलाता है, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे आपको ऑड ऑर्डर पूछा है, अगर ये ऑड ऑर्डर नहीं रहता, सिंपली आपसे बोलता है smallest order for non abelian group, तो आंसर क्या हो जाता है हमारा, आंसर हमारा 6 हो जाता है, ठीक है जी, ओके। लेकिन अभी जो क्वेश्चन है इसमें आपको ऑड ऑर्डर पूछा है, तो आइए तो हम लोग ऑड ऑर्डर पे बात कर लेते हैं। जैसे देखिए अगर मैं बात करूं ऑड ऑर्डर पे, तो ऑड ऑर्डर कौन कौन होता है जी, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15, 17, 19, 21, 23, ठीक है, इस तरीके से चलेगा। क्योंकि यहाँ पे देखो जो ऑप्शन है ना वो 23 तक दे रखा है, तो मैंने 23 तक आपके लिए ले लिया। अब देखो यहाँ पे हम लोग ये देखेंगे कि हमको कुछ कॉन्सेप्ट यूज करना है। जैसे देखो ये जो प्राइम है, ठीक है, प्राइम आपका मेनली ऑड होता है 2 को छोड़ करके, तो 3 को देखो आप, 5 को देखो, 7 को देखो, 11 को देखो, 13 को देखो, ठीक है। ये सारे क्या है, ये सारे प्राइम है। इधर भी प्राइम है, 17, 19, 23, ये सारा प्राइम है, ठीक है। ये जो मैंने आपको अराउंड कर दिया। तो अब आपको पता है कि प्राइम के बारे में हम लोग क्या जानते हैं कि every group of prime order is cyclic, ठीक है। कोई भी अगर आपको मान लो प्राइम ऑर्डर का ग्रुप दे रखा है तो डेफिनेटली वो क्या है, साइक्लिक है। तो ये आपका साइक्लिक हो गया, ठीक है। और साइक्लिक अगर है तो आपको पता है कि हर cyclic group क्या होता है, अबेलियन होता है, ठीक है जी। हाँ, कन्वर्स इसका करेक्ट नहीं है कि हर साइक्लिक आपका जरूर अबेलियन है, लेकिन सारा अबेलियन आपका साइक्लिक नहीं होता है, आप जानते हो। लेकिन यहाँ पे ये है कि प्राइम ऑर्डर का अगर ग्रुप दिया हुआ है तो वो क्या है, वो साइक्लिक है, this implies वो अबेलियन भी है। और हमको बात करना है नॉन अबेलियन पे, तो देखो तो 3, 5, 7, ये जो प्राइम मैंने अलग किया है, ये सारे क्या हो गए, ये सारे आपके हो गए अबेलियन ग्रुप, ठीक है। तो यहाँ से कौन कौन हट गया, तो आप देख सकते हो यहाँ से आपका 23 तो हट ही जाएगा।
ठीक है जी। अच्छा, अब आ जाओ 9 पे बात करते हैं जो बच गया सो, ठीक है। तो अगर हम लोग 9 पे बात करें, इस 9 पे, तो 9 ऑर्डर क्या है, तो 9 को आप देखो लिख सकते हो 3 का स्क्वायर, यानी एक आप प्राइम का स्क्वायर लिख रहे हो, ठीक है। और प्राइम का स्क्वायर अगर किसी भी ग्रुप का ऑर्डर प्राइम का स्क्वायर है तो वो क्या होता है, अबेलियन होता है। तो अगेन आपको अब ये प्रॉपर्टी यूज करना है, every group of p square, ठीक है, ऑर्डर, जिसका ऑर्डर क्या होगा, पी स्क्वायर होगा, पी आपका प्राइम है, is abelian. तो ये क्या होता है, ये आपका अबेलियन होता है। तो अगेन यहाँ पे जो 9 ऑर्डर का ग्रुप है वो भी आपका अबेलियन हो गया, तो यहाँ से आपका 9 भी हट गया, ठीक है। अब आ जाओ नेक्स्ट 15 पे। तो 15 पे अगर हम लोग बात करें तो 15 क्या होता है, तो 15 के लिए 15 जो है आपका, इसको आप लिख सकते हैं 3 × 5, ठीक है, यानी आप दो प्राइम के मल्टीपल में लिख रहे हो P और Q, ठीक है। और अगर किसी भी ग्रुप का ऑर्डर अगर दो प्राइम के मल्टीपल में लिखा जाता है ना, तो यहाँ से दो बातें होती हैं, ठीक है। यहाँ से दो बातें आती हैं, क्या क्या, पहला ये कि ये जो PQ है तो इसमें हो सकता है आपका Q क्या करता हो, डिवाइड करता हो P - 1 को, ठीक है। ये आप ऐसे लिख सकते हैं कि एक प्राइम जो है डिवाइड करता हो, P divide करता हो Q - 1 को, ठीक है। और दूसरा ऑप्शन ये हो सकता है कि P divide ना करता हो Q - 1 को। तो अगर देखो, अगर P Q - 1 को डिवाइड नहीं करेगा then definitely क्या होगा, तो then definitely आपको यहाँ से अबेलियन ग्रुप मिलेगा, there exist abelian group, abelian group मिलेगा of order PQ, of order PQ, ठीक है जी। तो अगर ये प्रॉपर्टी मिलता है आपको कि जो प्राइम P है वो डिवाइड नहीं करता है Q - 1 को, तो यहाँ से आपको अबेलियन ग्रुप मिलेगा ऑफ that order PQ, ठीक है। और अगर डिवाइड करता है, डिवाइड अगर करेगा ना, तो यहाँ पर दो बातें होंगी, क्या, एक आपको अबेलियन ग्रुप मिलेगा इस ऑर्डर का, ठीक है, और एक आपको नॉन अबेलियन ग्रुप मिलेगा, ठीक है जी। तो जो नॉन अबेलियन वाला ऑप्शन है ना वो यहीं पे आ सकता है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। इसमें कभी नहीं आएगा। तो जो नॉन अबेलियन का ऑप्शन है वो इसी में। तो अभी यहाँ पे जो केस है मेरा 3 5 या 15, इसमें आप देखोगे कि 3 क्या करता है, डिवाइड करता है 5 - 1 को डिवाइड करता है, नहीं करता है, ठीक है, क्योंकि आपको ये लेना है, ठीक है, एक प्राइम लेना है और दूसरे में एक आपको कम कर देना है। सो यहाँ पे 3 not divide 5 - 1, चूंकि ये 4 आ जाएगा, एंड 3 not divide 4, तो यहाँ पे जो केस है वो कौन सा केस है, वो ये वाला केस है, ठीक है। तो यहाँ से तो अबेलियन ग्रुप ही मिलता है। तो अगेन आपका जो 15 वाला है ये भी आपका क्या हो गया, अबेलियन ही हो गया, ठीक है। तो ये भी हट गया, तो अब डेफिनेटली ये आपका बच जा रहा है, तो ये आपका करेक्ट ऑप्शन होगा, बट इसको भी हम लोग वेरीफाई कर लेंगे, ठीक है। अब देखो अगर मैं 21 की बात करूँ तो 21 बच गया हम लोगों का, तो 21 को भी हम लोग क्या लिख सकते हैं, 3 7 जा, ठीक है। और यहाँ पे जो पोजीशन है वो क्या है, 3 डिवाइड 7 - 1, क्योंकि 7 - 1 क्या आएगा आपका 6 आएगा, और डेफिनेटली 3 6 को डिवाइड करता है, तो ये वाला प्रॉपर्टी आ रहा है, ठीक है।
तो इस प्रॉपर्टी में आ रहा है, इसका मतलब है कि यहाँ पे हमको एक नॉन अबेलियन ग्रुप मिलेगा। तो नॉन अबेलियन ग्रुप जो सबसे पहला मिलेगा ना ऑड ऑर्डर में, वो आपको 15 पे जाकर के, सॉरी 21 पे आकर के मिलेगा, ठीक है। तो ये आपको ध्यान देना है कि 21 is the smallest odd order for a non abelian group, ठीक है जी। और अगर आपको सिंपली ये बोल दे कि स्मॉलेस्ट ऑर्डर क्या होता है नॉन अबेलियन ग्रुप का, तो वो क्या होता है, वो 6 होता है, और वो ग्रुप D3 या S3 से आप आसानी से उसको जानते हो, ठीक है। क्योंकि आप 6 से पहले देखोगे तो 6 से पहले 1 और 2 ये जो है आपका साइक्लिक ही होता है, 3 आपका प्राइम है, यह भी आपका साइक्लिक होता है, ठीक है। 4 आपका क्लींस 4 ग्रुप ये आपका अबेलियन होता है, 5 आपका अगेन क्या है, प्राइम है, तो इस पर भी आपको साइक्लिक यानी अबेलियन ग्रुप मिलेगा। तो 6 ही वो ऑर्डर है जिसपे आपको पहला नॉन अबेलियन ग्रुप मिलता है। तो अगर आपको डायरेक्ट स्मॉलेस्ट ऑर्डर पूछ दे ऑफ नॉन अबेलियन ग्रुप तो वो 6 होगा, और अगर आपसे ये पूछ देता है कि स्मॉलेस्ट ऑड ऑर्डर कौन होगा तो वो आपका 21 होगा। I hope आपको ये समझ में आ गया होगा, ठीक है। इस तरह के कुछ इंपॉर्टेंट MCQs हैं जो हम लोग डिस्कस करते ही रहते हैं, तो I hope आपको ये अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा लाइक कीजिए, चैनल पर नए सब्सक्राइब कीजिए, पढ़ते रहिए। Thank you very much.